Hello and welcome in Orizzonte Kharadi का 3 BHK का सैंपल फ्लैट का टूर करवाऊंगा। ये 3 BHK 953 square feet का कार्पेट स्पेस है, जिसमें मेन एंट्रेंस में आपको 4 फीट वाइड एंट्रेंस डोर मिल जाता है एंड सेफ्टी सिक्योरिटी के लिए हमने वीडियो डोर फोन दिया है एंड यहाँ पे हमने तोरण के लिए प्री इंस्टॉल्ड हुक्स दे रखे हैं। एंट्रेंस लॉबी आपकी काफ़ी अच्छी स्पेशियस मिल जाएगी। एंट्रेंस लॉबी में हमने डोर के पीछे में शू रैक का स्पेस दिया है। शू रैक आप चाहें तो फुल हाइट फर्नीचर में बनवा सकते हैं, हमने स्पेस दे रखा है। नीचे में आपके रेगुलर शूज़ एंड ऊपर में आपके फेस्टिवल शूज़ इजीली आ जाएंगे। एंट्रेंस में हमने दो डोर्स दिए हैं, एक रहेगा आपका ओनर एंट्री, दूसरा रहेगा आपका सर्वेंट्स एंट्री। जब आप घर में नहीं हैं तो सर्वेंट्स इजीली आ जाएंगी एंड सिर्फ किचन का एक्सेस करेगी, मेन अपार्टमेंट आपका लॉक रहेगा। एंट्रेंस लॉबी में यहाँ पे हमने स्पेस दिया है सैनिटाइज़र, सैनिटाइजेशन डेस्क के लिए, जो भी बाहर से आएगा यहाँ पे सैनिटाइज करके फिर आपके अपार्टमेंट के अंदर जाएगा। ये सर्वेंट्स एंट्री है एंड यहाँ पे किचन रहेगा। सो, अगर आप घर पे नहीं है, as a owner, husband wife दोनों वर्किंग है, उनके लिए ये कंसेप्ट काफ़ी अच्छा है। मेन डोर लॉक रहेगा एंड सर्वेंट्स एंट्री ओपन रहेगी, जिसमें आपका किचन एक्सेस रहेगा as well as dry balcony access रहेगी। किचन में हमने एल शेप ग्रेनाइट प्लेटफॉर्म दिया है, जिसमें फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स के लिए स्मॉल सिंक है एंड ड्राई बैल्कनी में हम आते हैं तो यहाँ पे बर्तन धोने के लिए बड़ा सिंक है। नीचे में आपको स्टोरेज के लिए स्पेस मिल जाएगी। ड्राई बैल्कनी यहाँ से सामने से ओपन रहेगी। आपके ड्राई बैल्कनी में और किचन में काफ़ी अच्छा sunlight as well as air circulation रहेगा। सामने की तरफ में हमने dish washer and washing machine का स्पेस दे रखा है एंड टैप का प्रोविज़न भी दे रखा है पानी के लिए। किचन में ये रहेगा आपका कुकिंग प्लेटफॉर्म, यहाँ पे आ जाएगा आपका सर्विंग प्लेटफॉर्म। कुकिंग प्लेटफॉर्म के जो हॉब का डायरेक्शन है वो ईस्ट वेस्ट है वास्तु के हिसाब से, और सामने काफ़ी बड़ी विंडो दे रखी है। इससे आपके किचन के अंदर sunlight as well as air circulation काफ़ी अच्छा रहेगा। सिंक के ऊपर हमने वाटर प्यूरीफायर के लिए प्रोविज़न दे रखा है, पॉइंट्स दे रखे हैं। इन सर्विंग प्लेटफॉर्म में हमने माइक्रोवेव एज वेल एज हमने मिक्सर के लिए अलग से प्रोविज़न दे रखे हैं। यहाँ पे सर्विंग विंडो है जिससे आप गरम गरम खाना अपनी फैमिली को सर्व कर सकते हैं, डाइनिंग के पास में ओपन होता है। और ये रहेगा आपका मेन एंट्री, अपार्टमेंट का मेन एंट्री यहाँ से रहेगा। आप चाहें तो ये मेन एंट्री जो है सामने वाला भी कर सकते हैं। यहाँ पे आपका वॉल आ जाएगा और ट्रेडिशनल किचन में जो एंट्री रहती है डाइनिंग के पास में, वहाँ से भी आप डाइनिंग एंट्री कर सकते हैं। यहाँ पे आपको वॉल पे वीडियो डोर फोन आ जाएगा, बाहर से जो भी गेस्ट आता है उसका इमेज यहाँ पे पहले आपको देखेगा, then you can open the door. जैसे ही हम एंटर होते हैं, ये काफ़ी अच्छा स्पेशियस हॉल है। हॉल का पोजीशनिंग हमने एल शेप में दिया है, जिसमें आपका लिविंग अलग रहेगा एज वेल एज डाइनिंग आपका अलग रहेगा। सो लिविंग में यहाँ पे वॉल पे टीवी का प्रोविज़न रहेगा एंड यहाँ पे आपका ओपन बालकनी है। बालकनी जो रहेगा आपका ऊपर से रूफ कवर आएगा, सो प्राइवेसी मेंटेन होती है। आपकी मॉर्निंग की एक्सरसाइज, योगा, मेडिटेशन के लिए आप ये स्पेस काफ़ी अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। सामने में ये ग्लास रेलिंग है, फोर फीट हाइट का ग्लास रेलिंग है, सेफ्टी के लिए स्टर्डी है, प्रीमियम लुक देता है आपको। वुडन डिज़ाइन टाइल्स दे रहे हैं हम, ये एंटी स्किड रहेगी। मॉर्निंग में आप टी कॉफ़ी पीते हैं बालकनी में, तो यहाँ पे आप लेज यूज़ कर सकते हैं, as well as charging point के लिए हमने प्रोविज़न भी दे रखा है। डोर, स्लाइडिंग डोर्स जो भी हमने दिए हैं ये आपको एट फीट हाइट के दिए हैं। घर के अंदर आपका natural sunlight as well as air circulation काफ़ी अच्छा मेंटेन रहता है because of long heighted terrace के डोर्स। लिविंग के ही पास में हमने डाइनिंग का स्पेस अलग से दिया है एंड डाइनिंग का स्पेस रहेगा किचन की सर्विंग विंडो से लग के। यहाँ से आप गरम-गरम खाना अपनी फैमिली को सर्व कर सकते हैं डाइनिंग में। एंड ये काफ़ी अच्छा कोजी कॉर्नर दिया है, यहाँ पे वर्क स्पेस यूज़ कर सकते हैं, पूजा स्पेस यूज़ कर सकते हैं, या आपके घर में पेट्स रहते हैं तो पेट्स के लिए काफ़ी अच्छा कोजी कॉर्नर हो जाता है। थ्री बी एच के में सबसे अच्छा एडवांटेज आपको ये मिलेगा, फ्लैट में कहीं पे भी वेस्टेज नहीं है। पैसेज को अच्छे से वेल यूटिलाइज किया है, कहीं पे भी लंबी गली जो दिखती है पैसेज वो नहीं है। बेसिन बाहर की तरफ दिया है, वॉशरूम अंदर की तरफ दिया है। डाइनिंग के बाद हाथ धोने के लिए आपको बार-बार टॉयलेट का दरवाज़ा नहीं खोलना पड़ेगा। पहले मैं आपको कॉमन बाथरूम की तरफ लेके चलता हूँ। कॉमन बाथरूम में आप हमारा टाइल ड्रॉप का प्रोविज़न भी दिया हुआ है। इसमें ड्राई एरिया अलग रहेगा, वेट एरिया अलग रहेगा। फिटआउट्स हमने सारे रोका ब्रांड के यूज़ किए हैं। प्रीमियम रेन शावर सारे बाथरूम्स में आएगा। एंड ऊपर में हमने स्पेस यूटिलाइज की है लॉफ्ट में। Inverter, battery, centre wifi, router, ये सारी चीज़ें आपको लॉफ्ट के अंदर आ जाएगी। किड्स रूम का सबसे अच्छा एडवांटेज ये है कि यहाँ पे हमने लेज दे रखी है, दो लोग आराम से यहाँ पे बैठ सकते हैं। एंड जो टेरेस का व्यू आपको हॉल से मिलता है वो सेम व्यू आपको लेज से बैठने का मिल जाता है। किड्स रूम में आपको दो विंडो दे रखी है, सफोकेशन फील नहीं होगा, क्रॉस वेंटिलेशन रहेगा किड्स रूम के अंदर भी। एंड किड्स रूम में अगर आप यहाँ पे बंक बेड डालते हैं, दो kids can easily stay here and आपको ओपन स्पेस काफ़ी अच्छी मिल जाती है। किड्स रूम में आपको स्टडी टेबल का दो प्रोविज़न मिल जाता है, दोनों ही साइड में आपके स्टडी टेबल आ जाएंगे। एंड यहाँ पे किड्स बेड आने के बाद आपको काफ़ी अच्छी मूविंग स्पेस मिलती है किड्स के प्ले करने के लिए। अभी मैं आपको मास्टर बेडरूम की तरफ लेके चलता हूँ। मास्टर बेडरूम में आपको काफ़ी अच्छा स्पेशियस मास्टर रूम मिल जाता है, जिसमें बेड पोजीशन के सामने टीवी वॉल है एंड बेड पोजीशन हेड जो रहेगा नॉर्थ में नहीं आएगा, हमने वास्तु को फॉलो किया है। एंड वार्डरोब आपका अंदर चला जाएगा। वार्डरोब अंदर जाने से आपको स्क्वायर शेप का रूम मिलता है, जिसमें मूविंग स्पेस भी अच्छी मिल जाती है। एंड वार्डरोब के ऊपर वाली साइड में लॉफ्ट का प्रोविज़न दिया हुआ है, जिसमें आपके विंटर क्लोथ्स ईजीली आ जाते हैं। एंड मास्टर बेडरूम के सामने वाली वॉल पे टीवी का प्रोविज़न आ जाता है। साइड में हमने बैल्कनी दे रखा है। डोर का जो हाइट है वो एट फीट है। रूम में आपको काफ़ी अच्छा air circulation as well as light ventilation मिल जाएगा।
बैल्कनी से जो व्यूज़ रहेंगे Kharadi Location के काफ़ी अच्छे सीरीन व्यूज़ हैं। मास्टर बेडरूम का जो बैल्कनी है उसकी जो रेलिंग की हाइट है फोर फीट है। फोर फीट से आपकी किड सेफ्टी भी रहती है। रूम में हमने प्रोविज़न दे रखा है ड्रेसर ड्रेसिंग टेबल का as well as study table का आप लगा सकते हैं। बाथरूम में हमने जो टाइल्स यूज़ किए हैं, मार्बल लुक टाइल्स यूज़ किए हैं, ये आपको एक प्रीमियम फील देती है। यहाँ पे हमने ग्रेनाइट काउंटर यूज़ किया है बेसिन के लिए, आप अपने सोप्स टॉयलेटरीज इजीली रख सकते हैं। एडिशनली हमने आपको हेयर ड्राई के लिए इलेक्ट्रिक पॉइंट दे रखा है as well as master bathroom में हमने सोलर का हॉट वाटर प्रोविज़न दे रखा है। यहाँ पे ड्राई एंड वेट एरिया के लिए टाइल ड्रॉप भी दे रखा है। नहाते वक्त आपका पानी यहाँ पे फ्लो नहीं होगा, ये एरिया पूरा ड्राई रहेगा। एज वेल एज लॉन्ड्री के लिए नीचे स्टोरेज स्पेस काफ़ी अच्छा दे रखा है। सो बाथरूम का स्पेस यूटिलाइजेशन भी काफ़ी अच्छा हो रखा है। वेस्टेज ऑफ स्पेस कहीं पे भी पूरे अपार्टमेंट में नहीं हुई है, चाहे वो बेडरूम है, चाहे वो बाथरूम है, चाहे वो पैसेज है। स्पेस का खास ध्यान रखा गया है, मैक्सिमम यूटिलाइजेशन ऑफ स्पेस आपको मिल जाती है। ये दूसरा मास्टर रूम है। इसका सबसे अच्छा पॉइंट ये है कि यहाँ पे आपको बैठने के लिए ग्रेनाइट का लेज मिल जाता है। दो लोग आराम से आमने सामने बैठ सकते हैं और एंजॉय कर सकते हैं गार्डन का व्यू। एयर सर्कुलेशन रहेगा, क्रॉस वेंटिलेशन रहेगा। बाथरूम में हमने ग्रेनाइट का काउंटर दिया है। ग्रेनाइट के काउंटर से आपके काफ़ी आइटम्स यहाँ पे प्लेस करने के लिए ईजी होते हैं। कैंडल्स रख सकते हैं आप। And commode area and shower area में टाइल ड्रॉप दे रखा है ताकि dry and wet area maintain रहे। हमने रोका कंपनी के सीपी सैनिटरी वेयर दिए हैं, एज वेल एज हमने रेन शावर भी दिया है बाथरूम में। बाथरूम्स में हमने गीज़र के प्रोविज़न दे रखे हैं एंड एक बा-, मास्टर बाथरूम में हमने सोलर का हॉट वाटर प्रोविज़न भी दे रखा है। बाथरूम के सारे डोर फ्रेम्स ग्रेनाइट के आएंगे एंड रूम्स के सारे डोर फ्रेम्स आपको वुडन के आएंगे। बेडरूम के दोनों ही साइड में हमने चार्जिंग पॉइंट्स दे रखे हैं। रूम, हॉल, लिविंग, किचन सब जगह पे हमने दो दो विंडोज़ दे रखे हैं ताकि आपके घर में धूप और हवा अच्छी आएगी as well as air circulation काफ़ी अच्छा रहेगा। Thank you so much. I hope you like the three B H K of Yashwin Orizzonte.